पार्ट सिक्स के शुरुआत में हम देखते हैं कि जियांची अपने बॉस यानी कि टियांगमिंग एसोसिएशन के लीडर से लियांकाई को ढूंढने के लिए कहता है और यहाँ यानयुन लियांकाई से कहती है कि उसे किडनैपर्स से पता चला है कि उन दोनों को लियानशेन ने ही किडनैप करवाया है। मगर लियांकाई को अपने भाई पर पूरा भरोसा होता है। वो उससे कहता है कि कोई हम दोनों भाइयों में गलतफहमियां पैदा करना चाहता है, जिसे सुन यानयुन निराश होते हुए कहते हैं कि काश हम दोनों को लियानशेन ने ही किडनैप करवाया होता। जिस पर लियांकाई को एक बार फिर से दोहराना पड़ता है कि लियानशेन तुमसे वाकई में बहुत प्यार करता है और मैं तुम्हें बस अपनी छोटी बहन की तरह मानता हूँ। यानयुन कहती है कि मैं अपने पापा से बहुत नफरत करती हूँ क्योंकि उनके वजह से मुझे वो इंसान बनना पड़ा जो अपने प्यार के लिए सैक्रिफाइस कर दे। जिस पर लियांकाई उसे बताता है कि टीचर ने तुम्हारे लिए राइट पर्सन को चूज़ किया है क्योंकि वो अच्छे से जानते थे कि मैं किसी से प्यार नहीं कर सकता। मगर यानयुन मानती नहीं। वो कहती है तुम झूठ बोल रहे हो, अगर ऐसा होता तो तुम चिनसांग से शादी क्यों करते, और तो और मिंग्यू जैसी लड़की के आगे पीछे मंडराते हो लेकिन मुझे देखते तक नहीं, आखिर क्यों? जिस पर लियांकाई उसे बताता है कि जब वो बच्चा था तो अपने दोनों भाइयों से नफरत करता था क्योंकि वो दोनों पापा के पहले पत्नी के बेटे होने की वजह से पैदा होते ही उन्हें सब कुछ मिल गया और मैं एक कॉन्क्यूबाइन का बेटा होने की वजह से घर के नौकर तक मुझ पर ध्यान नहीं देते। इस वजह से मैं उन दोनों से काफ़ी जलता था। लेकिन बाद में मुझे समझ आया कि जो मैं चाहता हूँ उसके लिए मुझे खुद ही लड़ना पड़ेगा और मैंने चिनसांग से शादी भी इसीलिए की क्योंकि वो मेरे लिए कुछ मायने नहीं रखती, ताकि कल को आगे जाकर कोई उसे लेकर मुझे थ्रेटन भी करे तो भी मुझे कुछ खास फर्क नहीं पड़ने वाला। और यानयुन को यह सब बंद करने के लिए कहकर यहाँ से भागने की प्लानिंग करने लगता है। और यहाँ मेंशन में भी चिनसांग अपने दोस्त यूलिंग और जियांची के साथ मिलकर प्लानिंग करते हैं कि फिरौती की रकम लौटाने से पहले ही उन दोनों को ढूंढना होगा, इसीलिए वो दोनों वहाँ से निकल पड़ते हैं। इधर लियांकाई उन किडनैपरों से कहता है कि यह छोटे मोटे हाथ मारना छोड़ो, मैं तुम्हें एक सीक्रेट बताता हूँ। अगर तुम लोग हम दोनों को यहाँ से जाने दोगे तो मैं तुम्हें एक गोल्ड माइन का पता बताऊंगा जिससे तुम लोग मालामाल हो जाओगे, फिर तुम्हें यह सब करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। वो लोग मानते नहीं और कहते कि हम तुम दोनों पर कैसे यकीन कर ले। तो यानयुन और लियांकाई उन्हें अपनी बातों से मैनिपुलेट करने लगते हैं, तो वो भी उनके बातों में आ जाते हैं। लियांकाई भी खेल खेल के बहाने उनसे गन छीनकर उन्हीं के एक साथी को मार देता है, तो दूसरा साथी यानयुन को निशाना बना लेता है। गोली की आवाज़ सुन चिनसांग और पान जियांगची भी वहां तक पहुंच जाते हैं और उन दोनों को बचा लेते हैं। चिनसांग को देखते ही लियांकाई उसे अपने गले से लगा लेता है और यहाँ जियांगची और यानयुन की शक्ल देखने लायक थी। जिसके बाद वो सभी घर पहुंच जाते हैं। यहाँ इन्हें खेलते खेलते रात हो चुकी थी। तभी मुरोंग चियान वहाँ आकर सभी को आराम करने के लिए कहती है। पापा ये भी उसका इशारा समझ जाते हैं और खेल को वही बंद कर देते हैं।
जिसे सुन सभी खुश हो जाते हैं। आखिर हो भी क्यों ना, सुबह से एक जगह बैठकर उनकी गर्दन जो अकड़ गई थी। लियांकाई भी जियांगची का शुक्रिया करता है आज की उसकी मदद के लिए। उसके जाते ही जियांगची अपने आप से ही मन में कहता है कि अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ते हुए उसका एक और कदम। लियांकाई और पापा साथ में डिस्कस करते हैं कि आखिर इस किडनैपिंग के पीछे किसका हाथ हो सकता है। उनका शक तीन लोगों पे जाता है, पहले तो मुरोंग चेंग, दूसरा फुरांग साई और तीसरा तो अब इस दुनिया में है ही नहीं। मगर वो उस शख्स का नाम लियांकाई को नहीं बताते। ली चोंगनियान और फुरांग साई भी अपने अगले प्लान के बारे में डिस्कस कर रहे थे और जिसकी शुरुआत उन्होंने ऑलरेडी कर दी थी। लियांकाई अपने बड़े भाई के पास आकर उस थर्ड पर्सन के बारे में जानना चाहता था, जिनके बारे में बताते हुए लियान ये कहता है कि वो थर्ड पर्सन और कोई नहीं, हमारे सिक्स अंकल यी सुचोंग है। मिस्टर फान और यू सुचोंग दोनों भी पापा के सबसे भरोसेमंद पर्सन थे। मिस्टर फान जो स्ट्रैटेजीज बनाते थे और अंकल आर्मी में थे, जिन्होंने कई सारे लोगों को मारकर वॉर में जीत हासिल की। मगर इतने लोगों को मारने के बाद एक दिन वो खुद को इन सब का दोषी मानने लगे और अपने आप को उन्होंने कमरे में बंद कर लिया। एक दिन अचानक आग लग जाने की वजह से उनकी वही मौत हो गई। यहाँ मैंशन में चिनसांग के फादर की नज़र ली वांगपिंग पे पड़ती है, जिसे देख वो गुस्सा हो जाते हैं कि आखिर वो यहाँ कर क्या रहा है। मगर जियांगची उनसे कहता है कि चिनसांग अपनी शादी से खुश नहीं है, उसने आपसे झूठ कहा है। चिनसांग अपना बैग पैक कर रही होती है क्योंकि लियांकाई किसी दूसरी औरत के साथ पकड़ा गया। मगर वो कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, वो बस अपने पापा के घर जाकर उनके साथ थोड़ा वक्त बिताना चाहती है। कि तभी लियांकाई भी सामने से आता है और उससे रोकता है। वो उससे कहता है कि क्या तुम्हें जलन हो रही है, मगर चिनसांग मना कर देती है। लियांकाई उससे कहता है कि जब वो किडनैप हो चुका था तो उसके मन में सिर्फ एक ही ख्याल था कि क्या वो दोबारा उसे देख पाएगा, लेकिन चिनसांग नहीं मानती और वहाँ से जाने लगती है। दरवाजे पर ही उसके पापा खड़े होते हैं जो उसे ली वांगपिंग की वजह से जोरदार थप्पड़ मारते हैं। लियांकाई दोनों को शांत कराते हुए उन्हें अकेले में बात करने के लिए वहाँ से चला जाता है। उसके फादर उसे ली वांगपिंग को यहाँ रखने के लिए उससे डांटने लगते हैं। चिनसांग उन्हें सारा सच बताती है कि वो लियांकाई है जो उसे यहाँ लेकर आया है। वैसे भी उन लोगों को हमारे बारे में नहीं पता, सब लोग उसे जियांची के नाम से ही जानते हैं। मगर उसके फादर कहते हैं मैं कुछ नहीं जानता, अभी के अभी मैं ये Family को जाकर उसकी सारी सच्चाई बता दूंगा और अभी के अभी उसे यहाँ से बाहर फिकवा दूंगा क्योंकि उसने मेरी बेटी को धोखा दिया है और अब दोबारा वापस भी आया है। चिनसांग कहती है कि मैं अब ली वांगपिंग के लिए कुछ भी फील नहीं करती और अब से वो अच्छी पत्नी बनने का वादा करती है। तो पापा भी मान जाते हैं। कमरे में आते ही चिनसांग अपनी माँ की तस्वीर को देखते हैं, जिसके बाद हमें एक फ्लैशबैक में पार्टी का सीन दिखाया जाता है जहाँ चिनसांग किसी के साथ डांस कर रही थी।
तभी चिनसांग की माँ उसके पास आकर उसे कोई बड़ा पैसे वाला आदमी फंसाने के लिए कहती है, जिससे वो शादी कर अपने परिवार के हालात सुधार सकती है, क्योंकि उसके फादर किसी केस में फंस चुके थे। मगर चिनसांग कहती है कि उसे ये सब करना पसंद नहीं और मना कर देती है। तभी पार्टी में लियांकाई की एंट्री होती है। चिनसांग की मॉम अचानक बेहोश हो जाती है तो लियांकाई उनकी मदद करता है। घर में उसकी मॉम चिनसांग को इसी बारे में बता रही थी। लियांकाई बहुत बड़े परिवार से है तो इसीलिए वो चाहती थी कि उसकी शादी लियांकाई से ही हो, इसीलिए उसकी मॉम चिनसांग को लियांकाई के पास थैंक यू बोलने के लिए भेजती है कल पार्टी में उनकी मदद करने के लिए, और इसी बहाने दोनों की मुलाकात भी हो। चिनसांग को भी ना चाहते हुए मानना ही पड़ता है और वो लियांकाई के पास आकर उससे थैंक यू कहती है। लियांकाई उससे एक सवाल करता है कि क्या तुम जानती हो हम पहली बार कब मिले थे, जिस पर चिनसांग उसे कहती है हाँ बिल्कुल, हम कल एक पार्टी में मिले थे। दूसरी ओर मिस्टर फान को देखते हैं जो चिनसांग की मॉम के पास आकर लियांकाई के लिए चिनसांग का हाथ मांगते हैं और उनसे प्रॉमिस भी करते हैं कि उनके पति मिस्टर चिन को भी इन सब परेशानियों में से जल्द से जल्द बाहर निकालेंगे। जिसके बाद लियांकाई भी ढेर सारे गिफ्ट लेकर चिनसांग का हाथ मांगने आता है, जिस पर चिनसांग की मॉम उससे कहती है कि मेरी बेटी बहुत मासूम है, मैं अपने बेटी का हाथ तुम जैसे प्लेबॉय के हाथ में कैसे दे दूं, आखिरकार ये उसकी ज़िंदगी का सवाल है। जिस पर लियांकाई एक की निकालकर उन्हें देता है कि इनमें अब तक की उसकी सारी कमाई है, जो भी उसने जितना भी आज तक कमाया है वो सब अब चिनसांग को देना चाहता है कंपनसेशन के तौर पर, और उनसे प्रॉमिस करता है कि वो चिनसांग को चेरिश करेगा और उसे वो रिस्पेक्ट देगा जो वो डिज़र्व करती है, जिसे सुन उसकी माँ को भी तसल्ली हो जाती है और वो इस शादी के लिए मान जाती है। अब बारी थी चिनसांग की। उसकी मॉम उसे इस शादी के लिए मनाती है। अपनी मॉम की बीमार हालत की वजह से चिनसांग को भी मजबूरन इस शादी के लिए मानना ही पड़ता है, जिसके बाद बीमारी के चलते उसके मॉम की डेथ हो जाती है। उसके डैड और लियांकाई भी उसके साथ होते हैं और दोनों की शादी हो जाती है। लियांकाई कमरे में आता है और उससे सॉरी कहता है इतना वेट कराने के लिए, मगर चिनसांग कोल्ड फेस बनाते हुए उससे कहती है कि इन सब की कोई ज़रूरत नहीं, मेरे फादर को फुरांग साई ने फंसाया है और मैंने अपनी मॉम से प्रॉमिस किया है कि तुम उसे पकड़ कर लाओगे। जिसे सुन वो समझ जाता है कि इसने सिर्फ अपने मतलब के लिए ही मुझसे शादी की है और गुस्सा होकर वहाँ से चला जाता है। बस तभी से ही इन दोनों का रिश्ता ऐसा ही है और फ्लैशबैक यही खत्म हो जाता है। हम लियानचेन को देखते हैं जो उसी पेन को लेकर जियानची के पास आया था जो उन्हें मिस्टर फान के किलर के कपड़ों में से मिला था, मगर जियानची के पास तो पहले से ही एक बहाना तैयार था जो वो उसे सुनाता है और लियानचेन को भी उस पर यकीन आ जाता है। नेक्स्ट सीन में हम यानयून को देखते हैं जो पापा से कह रही थी कि वो अब्रॉड जाना चाहते हैं। पापा अच्छे से जानते थे कि वो लियानचेन से प्यार नहीं करती, इसीलिए इस Family से दूर जाने के लिए बहाना बना रही है और उसे प्यार से समझाते हुए अपने और लियानचेन के रिश्ते को एक आखिरी मौका देकर एक साल यही रुकने के लिए कहते हैं। इसके बावजूद भी अगर तुम दोनों के बीच कुछ भी ठीक नहीं हुआ तो मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा।
जिसके लिए यानयून को भी मानना ही पड़ता है। हम देखते हैं कि लियानी और पापा इसी बारे में बातें कर रहे थे। लियान यी का कहना था कि यानयून के लिए ये बहुत मुश्किल होगा क्योंकि हर वक्त लियांकाई को अपने आंखों के सामने देख, इसीलिए पापा लियांकाई को यहाँ से दूर भेजने की कहते हैं, जिसके लिए वो लियांकाई और लियानशन को बुलाकर उनसे कहते हैं कि मिस्टर फान के अंतिम संस्कार में मास्टर चेन अपनी बीमार हालत की वजह से आ नहीं पाए थे और अब लियांकाई Family बिजनेस संभाल रहा है। मास्टर चेंग योंगनांग के सबसे बड़े व्यापारी हैं, तो उसे उनके साथ और मिलना जुलना बढ़ाना चाहिए ताकि और जान पहचान से हमें बिजनेस में फ़ायदा हो। और लियानचेन से कहते हैं कि अब वो कुछ वक्त के लिए सस्पेंड हो चुका है तो वो इसी मौके का फ़ायदा उठाते हुए ज़्यादा से ज़्यादा वक्त यानून के साथ बिता के उसका दिल जीत ले। सबके जाने के बाद पापा और लियांकाई आपस में बात करते हैं। वो उससे बताते हैं कि अब मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, मेरी तबीयत भी ठीक नहीं रहती, अब से आगे तुम लोगों को ही ये सब कुछ संभालना है। वो उसे बताते हैं कि मास्टर चेंग का जन्मदिन आ रहा है, सारे लोग वहाँ मौजूद होंगे जो उन्हें अपनी तरफ करना चाहते होंगे। मैं नहीं जानता तुम क्या कैसे करोगे, मगर तुम्हें उनका दिल जीतकर उन्हें अपने साइड करना होगा। जिसके बाद हम लियांकाई को मिस मिंग के पास देखते हैं, जो उससे कह रही थी कि मैं भी तुम्हारे साथ योंगनांग चलूँगी क्योंकि मेरा होम टाउन योंगनांग है और मैं वापस जाकर अपने पुराने कुछ हिसाब चुकते करना चाहती हूँ। जिस पर लियांकाई कहता भी है कि अगर तुम वहीं से हो तो कभी भी वापस जा सकती हो, तुम मेरे साथ ही क्यों आना चाहती हो। वो कहती है कि तुम्हारे साथ जाने से मुझे भी प्रोटेक्शन मिलेगी। जिसके बाद वो कमरे में आकर चिनसांग को यही बताता है कि हम योंगनांग जा रहे हैं, जिसे सुन चिनसांग जियांची के पास आकर उससे कहती है कि क्या वो अभी भी उसका इंतज़ार करने के लिए तैयार है। वो हाँ करता है तो वो बताती है कि उनके पास अभी मौका है और उसे योंगनांग आकर मास्टर चेंग के फ्लावर फार्म में पतंग उड़ाने के लिए कहती है, जिसे देख वो उसे वहाँ पर ढूंढ लेगी। दूसरी ओर लियांकाई पापा से कहता है कि वो अपने साथ जियांगची को भी ले जाना चाहता है क्योंकि उसने दो बार मेरी जान बचाई है। मगर पापा उसे लियांकाई के साथ भेजने से पहले खुद उसे अच्छे से परखना चाहते थे, इसीलिए वो उसे बुलवाते हैं। जियांगची भी उनके सभी सवालों का अच्छे से जवाब देता है, जिसे सुन वो भी उससे काफ़ी इम्प्रेस हो जाते हैं। चिनसांग को भी जियांगची के साथ आने वाली बात पता चल जाती है। लियांकाई उसे ये भी बताता है कि पापा जियांगची से काफ़ी इम्प्रेस हो चुके हैं और वो जल्द ही उसे फेवर भी करेंगे। मगर चिनसांग ये सुन खुश नहीं लग रही थी। इधर जियांगची को भी यही टेंशन होती है कि वो अपना मिशन पूरा करे या फिर चिनसांग के साथ भाग जाए।